दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं Sandeep Chauhan आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर लाइसेंस के बारे में बात करेंगे।
दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जब आप राजस्थान से इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने के बाद कौन-कौन सी दिक्कतें आती है, कौन-कौन से ऑब्जेक्शन आते हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। जैसा कि मैंने जब इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था तो मैंने इलेक्ट्रिक सुपरवाइजर से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट होते हैं, जितनी भी फॉर्मेलिटीज होती है, वो सारी ऑनलाइन फुलफिल कर दी थी। फुलफिल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे मेल के अंदर एक मेल आया है इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। वहाँ पर इन्होंने एक ऑब्जेक्शन दिया है, जैसा कि पढ़ सकते हैं आप, objection has been raised on your application for service type supervisor class B. तो दोस्तों मैंने जो क्लास बी के लिए अप्लाई किया था तो उस पर जो ऑब्जेक्शन आया उस ऑब्जेक्शन को मुझे फुलफिल करना है, उस ऑब्जेक्शन को फुलफिल करके फॉर्म वापस भेजना होगा। तो दोस्तों अब हम हमारे एसएसओ के आईडी पे चले जाते हैं और एसएसओ के आईडी से उस फॉर्म को भर के वापस भेजते हैं। यहाँ पर हमने गूगल खोल लिया है, गूगल में हम एसएसओ राजस्थान डालेंगे और राजस्थान डालने पर इस तरह का एक खुलेगा। यहाँ पर हमें हमारा पासवर्ड और आईडी डालना है, उसके बाद हमें कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद हम एसएसओ के आईडी में चले जाएंगे। उसके बाद इस तरह का पेज खुलेगा। इस पेज के अंदर यहाँ पर ई I D दिया हुआ है, मतलब इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टरेट डिपार्टमेंट। इसको हमें ओपन करना होगा। ओपन होने में ये थोड़ा समय लेता है। ओपन होने के बाद हमें सेंड एनीवे पर क्लिक करना होगा। सेंड एनीवे पर क्लिक करने पर हम इस पेज के अंदर चले जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर wireman licence, supervisor B licence और सुपरवाइजर ए लाइसेंस दिया हुआ है। यहाँ पर हमारा wireman licence तो बहुत जल्दी बन के आ गया है, लेकिन हमारा जो सुपरवाइजर बी वाला लाइसेंस है वो बनने में बहुत समय लग रहा है। तो सुपरवाइजर बी लाइसेंस इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पर जाकर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। उसके बाद इस तरह का पेज खुलेगा। इस पेज के अंदर यहाँ पर जो तीन लाइन दी हुई है इस पर जाकर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह के कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे आपको। इस ऑप्शन में सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पर जाना होगा। यहाँ पर जो मेनू दिया हुआ है इस पर जाकर आप क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके पास इस तरह के कुछ और ऑप्शन आते हैं। यहाँ पर आपको ट्रैक एप्लीकेशन पर जाकर क्लिक करना होगा।
यहाँ पर जाकर हम हमारे लाइसेंस की स्थिति को जान सकते हैं। हम जान सकते हैं कि हमारा लाइसेंस अभी कहाँ पर अटका हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रेड कलर के अंदर दिया हुआ है your application is under scrutiny with the department, मतलब ये इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के द्वारा अभी रोका गया है, कुछ ऑब्जेक्शन आया हुआ है। तो अब हम और नीचे कर लेते हैं और पढ़ लेते हैं कि कौन सा ऑब्जेक्शन है जो हमें फुलफिल करना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्लर्क के द्वारा ऑब्जेक्शन आया हुआ है। ये ऑब्जेक्शन 11 जनवरी 2020 को आया हुआ है और यहाँ पर जो स्टेटस है उसमें लिखा है पेंडिंग विथ एप्लीकेंट, मतलब जो एप्लीकेशन भर रहा है उसके द्वारा यह पेंडिंग है, मतलब ये मेरे द्वारा पेंडिंग है। उसके बाद ऑब्जेक्शन रिमार्क में दे रखा है अपलोड एफिडेविट पार्ट वन, तो मतलब पार्ट वन वाला जो एफिडेविट है वो मुझे भरकर भेजना है। उसके बाद डेट ऑफ ऑब्जेक्शन, यह 16 अप्रैल 2021 को ऑब्जेक्शन राइज हुआ था। अब इस ऑब्जेक्शन का रिप्लाई कैसे देना है, ऑब्जेक्शन का जवाब कैसे देना है, तो ये भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिप्लाई टू ऑब्जेक्शन लिखा हुआ है, तो रिप्लाई टू ऑब्जेक्शन पर हमें क्लिक करना होगा। रिप्लाई टू ऑब्जेक्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप नेक्स्ट पेज में चले जाते हैं।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। इन ऑप्शन में से हमें किसी एक ऑप्शन को चूज़ करना है। हमारे पास जो भी ऑब्जेक्शन आया है उस ऑब्जेक्शन से रिलेटेड यहाँ पर जो भी ऑप्शन है हमें उसको चूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो ऑब्जेक्शन आया है उससे रिलेटेड ये वाला ऑप्शन सही बैठ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं I have uploaded correct details as per deficiency. तो इस तरीके से हमने एक ऑप्शन को चूज़ कर लिया है और इस ऑप्शन से रिलेटेड हमारे पास जो भी सॉफ्ट कॉपी है उसे हमें भेजना होगा। तो हमने जो एफिडेविट बनाया है, हमने एफिडेविट भरा है, उस एफिडेविट को हमें इसके साथ अटैच करना होगा। दोस्तों यदि आपके पास भी एफिडेविट पार्ट वन नहीं है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिख कर दें, मैं आपको एफिडेविट पार्ट वन ज़रूर प्रोवाइड करूंगा। तो यहाँ पर हम फाइल्स में चले जाएंगे और हमारे पास जो डॉक्यूमेंट है उसको हम इसके साथ अटैच कर देंगे, मतलब इसके अंदर अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर जाकर क्लिक करना होगा। दोस्तों मैं एक चीज़ बता दूं आपको कि इसके अंदर केवल पीडीएफ फाइल ही अपलोड होती है। पीडीएफ फाइल जिसकी साइज़ वन एमबी से कम होगी वो ही इसके अंदर अपलोड होगी, यदि उससे ज़्यादा होगी तो आप अपलोड नहीं कर पाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, यहाँ सबमिट का बटन है, इस पर जाकर क्लिक करना होगा।
सबमिट पर क्लिक करने पर आप देख सकते हैं यहाँ पर रिप्लाई टू ऑब्जेक्शन के अंदर यहाँ पर हमने जो रिप्लाई किया है वो आ जाता है और डेट भी आ जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा आ गया है I have uploaded correct detail as per deficiency और इसकी डेट भी आ गई है यहाँ पर।
ये चीज़ अपलोड करने के बाद इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के द्वारा वापस से कोई ऑब्जेक्शन आ सकता है। यदि कोई ऑब्जेक्शन नहीं आता है और आपकी सारी चीज़ें फुलफिल हो जाती है तो आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करा दिया जाता है। सर्टिफिकेट दोस्तों ऑनलाइन आता है। यहाँ पर आप मेरे वायरमैन का लाइसेंस भी देख सकते हैं, वायरमैन का जो सर्टिफिकेट है वो भी आया हुआ है। इसी तरीके से सुपरवाइजर का लाइसेंस भी यहाँ पर शो हो जाता है और सुपरवाइजर का लाइसेंस आने के बाद वायरमैन का लाइसेंस कैंसिल हो जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से आपको ऑब्जेक्शन का रिप्लाई देना है। ऑब्जेक्शन का रिप्लाई देने के बाद आपको तीन चार दिन तक वेट करना होता है। तीन चार दिन के अंदर इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट उस चीज़ का रिप्लाई दे देते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि राजस्थान से सुपरवाइजर लाइसेंस अप्लाई करने के बाद ऑब्जेक्शन का किस तरीके से रिप्लाई देना है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं और दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू दोस्तों।